बुद्वा ब्रत का था, समतापूर्णगर में मदसूदन नाम एक ब्यक्ति रहता था, वह बहुत धन्वान था, मदसूदन का विबाब बलराम पूर्णगर की सुन्दा लड़की संगीता से हुआ था, एक बार मदसूदन अपनी पत्नी को लेने बुद्वार के दिन बलराम कुल गया, मदसूदन ने पत्नी के माता पीता से संगीता को बिदा कराने के लिए कहा, माता पीता बोले बेटा आज बुद्वार है, बुद्वार को किसी भी होफ जूब कार के यात्रा नहीं करते, नहीं मदसूदन नहीं माना, उसने ऐसी, सुब असूब ही बातों को ना म संगीता को प्यास लगी मत्सूदन एक पेड़ के निचे बैठा कर जल लेने चला गया थोड़ी देर बात जब मत्सूदन कहीं से जल लेकर वापस आया तो वह बुरी तरह हैरान हो उठा क्योंकि उसकी पत्नी के पाद उसकी ही सकल सुरत का एक दूसरे व्यक्ति बैठा था सं में कोई अंतर नहीं कर पाए मत्सूदन ने उस व्यक्ति से पूछा तुम कौन हो और मेरी पत्नी के पास क्यों बैठे हो मत्सूदन की बात सुनकर उस व्यक्ति ने कहा अरे भाई यह मेरी पत्नी संगीता है मैं अपनी पत्नी को ससुरार से विदा करा कर लाया हूं लेकिन तुम कौन हो जो मुझसे ऐसा प्रस्न कर रहे हो मत्सूदन ने कहा तुम जरूर कोई चोर यह मेरी पत्नी संगीता है मैं इसे पेड के नीचे बैठा कर जल लेने गया था इस पर उस व्यक्ति में कहा अरे भाई जूट तो तुम बोल रहे हो संगीता को प्यास लगनी पर ज दोनों एक दूसरे से लगने लगें उन्हें लड़ते देख बहुत से लोग वहां एकत्र हो गए नगर के कुछ सिपाही भी वहां आ गया शिपाही उन दोनों को पकड़का राजा के पास दे गया सारी कहाने सुनकर राजा भी कोई निढय नहीं कर पाया संगीता भी उन द पिता के माता पिता की बात नहीं मानी और बुधवार के दिन अपनी ससुराल से प्रस्थान किया या सब भगवान बुधवार के दिन यात्रा नहीं करूंगा। दूसरा व्यक्ति राजा के सामने से गायर हो गया। आनन्द पूरोग जीवार में आपन करने लगी इस तरह भगवान बुधव की क्रिपा से उनकी यहां खुशिया बरसने लगी। इस तरह जो इस्तिरी पुरुष बीधुवत बुधवार का वरत करके वरत कथा सुनते हैं। आपवान बुधते हैं। यह सभी का सुदूर करते हैं।